अमर शहीद भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु अपनी भावी पीढ़ियों को स्वतंत्रता और समानता के लिए अपनी जान तक न्यौछावर करने को प्रेरित कर गए। आज शहीद दिवस के अवसर पर उन्हें कोटि कोटि नमन। साथियों 23 मार्च को शहीद दिवस मनाई जाती है। 23 मार्च 1931 को वीर भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु फांसी के फंदे से झुल भावी पीढ़ियों को संदेश दे गए। मानो वे कह रहे हों, निडर रहो, देश प्रेम में अपनी जान तक की बाजी लगा दो, डिगो नहीं, चुको नहीं जनसेवा से। आज शहीद भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों के विचारों से सभी नौजवान देश प्रेमियों को परिचित होना चाहिए। भारत की क्रांतिकारी धारा ने आज़ादी की लड़ाई में जो कीमत चुकाई, उस पर शोध काफ़ी कम हुए हैं, जिसका नाजायज फ़ायदा राजनीतिक दलों द्वारा अपनी अपनी क्षुद्र स्वार्थ पूर्ति के लिए उठाया जाता है। शहीद भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों के बारे में आधे अधूरे सच को ला करके अपनी स्वार्थ पूर्ति की जाती है। उन्हें युवा योश के द्वारा भरा हुआ उत्साही नौजवान तो दिखाया जाता है, जो मानो पिस्तौल के दम पर ही अंग्रेज़ों से आज़ादी छीन लेने को उतावले हों। उन्हें राष्ट्र प्रेम में बावले की तरह भी पेश किया जाता है, जो शहीद होने के लिए ही बने हों। कभी भी सही मायनों में वीर भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों के विचारों को सत्ता जनता तक पहुँचाने से कतराते रही है और एक बम पिस्तौल वाले राष्ट्र नायक की छवि कर देने का प्रयास करते रही है। शहीद भगत सिंह को कभी पीली पगड़ी पहने दिखाकर तो कभी सोशल मीडिया में 14 फरवरी को शहीद दिवस मनाने की अपील कर भगत सिंह के विचारों से किनारा करने वालों से नौजवान साथियों को सतर्क रहने की ज़रूरत है। आज शहीद भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों के विचारों को पढ़े जाने की ज़रूरत है, समझे जाने की ज़रूरत है। भगत सिंह का मानना था कि क्रांति की धार बम और पिस्तौल से नहीं, बल्कि विचारों की शान पर तेज होती है। भगत सिंह विचारों के निष्ठुर परीक्षण के पक्षधर थे, यानी विचारों को सही ढंग से परखने की हिमायती थे वह, और इसके लिए अध्ययन की ज़रूरत है। भगत सिंह फांसी के फंदे तक पहुँचने के दिन तक अपने अध्ययन में मशगूल रहे। वह दुनिया को समझ लेना चाहते थे, जान लेना चाहते थे। उनके विचारों में किसी भी तरह का विरोधाभास नहीं है।
महात्मा गांधी और अहिंसावादियों के विचारों से उनके मतभेद तो हैं, लेकिन उनके व्यक्तित्व से निरादर का भाव नहीं है, बल्कि व्यक्तिगत रूप से शहीद भगत सिंह गांधी जी का सम्मान करते थे। गांधी जी के विचारों की मुखालफत का मतलब यह नहीं था कि गांधी जी को ही रास्ते से हटा दिया जाए। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि यही बात गांधी जी की भी थी कि भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों के बारे में। हालाँकि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी से बचाने के लिए गांधी जी के द्वारा गंभीर प्रयास नहीं करने का कुछ लोग आरोप लगाते हैं, लेकिन सत्य के तह तक पहुँचने के लिए बहुत कुछ पढ़े जाने की ज़रूरत है और साथ ही और ज़्यादा शोध की भी ज़रूरत है। दोनों धाराओं के राजनैतिक मतभेद को विरोधाभास के रूप में पेश कर आज शहीद भगत सिंह के विचारों पर कुछ भी थोपना, लादना एक जुर्म है। साथ ही उनके विचारों को जनता तक नहीं पहुँचने देना भी एक राजनीतिक जुर्म है। नौजवान साथियों को भी अपनी तरफ़ से कोशिश करनी चाहिए कि शहीद भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों की विचारधारा को सही मायनों में समझें। वे उनके विचारों से परिचित हों, उन विचारों को कसौटी पर कसें, तौलें तथा भगत सिंह के नाम पर फैलाए जाने वाले झूठ को नकारें। यह सब कुछ तभी संभव होगा जब हम सही मायनों में शहीद आज़म से प्रेम करते हों, सिर्फ़ दिखावटी नहीं। हमें अपना अंधकार मिटाने के लिए अध्ययन की आवश्यकता है, शोध की आवश्यकता है, तभी हम लोग अपने साथ न्याय कर पाएँगे तथा साथ ही इस देश का भला भी।